देश में लगे लॉकडाउन की सबसे ज्यादा मार गरीब और असहाय लोग झेल रहे हैं, जिनके पास न रहने के लिए घर है और न खाने के लिए रुपए। ऐसे में हर कोई इन गरीब लोगों की मदद के लिए आगे आ रहा है। ऐसा ही मामला Katihar से सामने आया है, जहां जिले के फलका प्रखंड क्षेत्र के सालेहपुर महेशपुर के युवा समाजसेवी सोनू खान गरीबों के लिए फरिश्ता बनकर आए हैं। इस विकट परिस्थितियों में सोनू खान के साथ साथ उनके परिवार के सभी लोगों ने मिलकर घर में मास्क बनाने का बीड़ा उठाया और निशुल्क उन लोगों को मास्क बांटे जो इन सब चीजों का खर्च नहीं उठा सकते। लेकिन जब आर्थिक तंगी के कारण मास्क बनाने में दिक्कतें आने लगी, तब सोनू की मां अपने बेटे की मदद के लिए आगे आई और घर में रखे जेवरात बेचकर लोगों का दुख दर्द बांटने वाले अपने बेटे के साथ खड़ी हो गई, ताकि बेटा अपने मास्क बनाने के काम को जारी रख सके और इस महामारी से हर गरीब के पास तक मास्क पहुंच सके, जिससे COVID19 से जंग जीती जा सके।
यहाँ जो है मास्क की किल्लत तो शुरू से आ रही थी और इसका ब्लैकमेलिंग भी हो रहा था। तो हम लोगों ने एक प्लान किया कि यार मास्क बने कैसे, तो हमारे घर में हमारे पापा जो है वो कपड़ा का कटिंग करते हैं, तो अभी घर पे ही हैं, वो मास्क का कटिंग करते हैं और हमारी मम्मी जो है वो मास्क बनाती है और हम लोगों को आसान हो रहा है, मास्क घर से बना हुआ मिलता है। हम लोग हर दिन डेली रूटीन के हिसाब से सुबह दस बजे से दिन के दो बजे तक मास्क और साबुन वितरण कर रहे हैं। हमारे पापा जो है वो काठमांडू में कटिंग का काम करते हैं, कपड़ा कटिंग का काम, और जब से लॉकडाउन हुआ वो घर पे ही थे, घर पे ही हैं, फंसे हुए हैं। तो वो जो है दिन भर में चार से पाँच दर्जन मास्क बना लेते हैं और हम और हमारी संस्था के लोग जो दलित मोहल्ला है, गांव है, बस्ती है, झुग्गी झोपड़ी, नहर के साइड पे जो भी लोग रहते हैं उन लोगों तक मास्क और साबुन पहुंचाने का काम कर रहे हैं।
क्या नाम हुआ?
मेरा नाम सोनू खान।
वो जब से कोरोना वायरस आया तो हम सोचे कि मास्क मिलना बहुत मुश्किल हो गया। मुश्किल हो गया तो हम सोचे कि अब क्या करें, कहीं मिल भी नहीं रहा था, दुकान उकान में मिल नहीं रहा था। पूरे परिवार के साथ हम लोग ये करने लगे, मास्क बनाने लगे। उसके बाद भी पैसे की दिक्कत हो गई तो हम अपना जेवर बेच करके बेटा का हौसला बुलंद करके बुलंद करा, क्योंकि मेरा बेटा पहले से ही सबका के साथ ये करता था, समझा, मास्क सबको बांटता था। उसके बाद ये जेवर बेच करके हम ये हम लोग पूरे परिवार के साथ सबको ये काम कर रहे हैं और आइंदा करेंगे। बेटा का हौसला बढ़ाना है। दिन भर में पाँच छः दर्जन मास्क बना लेते हैं और गरीबों तक ये बांटने का कोशिश करते हैं। मेरा बेटा जा कर के हर को देता है, बांटता है। उसके बाद हम सोचते हैं कि ये मास्क बांटने के बाद सबका कोरोना वायरस ख़त्म हो जाए। और।
नेपाल में काठ नेपाल के काठमांडू में रहते हैं। वहाँ का कटाई सटाई का काम करते हैं, कटिंग मास्टर भी हैं। जब देखे यहाँ लॉकडाउन हुआ, वहाँ से हम चले आए घर। घर में देखे बैठे बैठे कोई काम धंधा नहीं था, तो बाल बच्चे के साथ बैठ कर करके अपना ही मोस का काम देखे कि भाई मोस का काम बहुत ज़रूरी है।
और बैठे बाल बच्चे के साथ हमने मोस का सिलाई करना शुरू कर दिया। कटिंग करते थे, बाल बच्चे सब सिलाई करते थे। उसमें मेरा लड़का जो है वो सोशल में काम करता था, वो लोगों का भलाई के लिए काम करता था। वो वही सोचे कि सबको गरीब गरीबों को ये तक पहुँचाए ताकि वो काम।
कोरोना वायरस से मुकाबले की इस संकट के समय में हर व्यक्ति एक दूसरे की मदद कर रहा है। कोई गरीबों और प्रवासी मजदूरों के लिए भोजन की व्यवस्था कर रहा है तो कोई निस्वार्थ भाव से कोरोना संक्रमण से बचाव के लिए मास्क और पीपीई किट तैयार कर लोगों के बीच वितरित कर रहा है तो कोई गली मोहल्लों में घूमने वाले बेजुबान जानवर भूख से व्याकुल न हो इसका भी ध्यान रख रहा है। बहुत से लोग इन्हें समय पर भोजन उपलब्ध करवा रहे हैं और इनकी जरूरतों का भी पूरा ख्याल रख रहे हैं। पंजाब केसरी टीवी के लिए Katihar से रितेश रंजन की रिपोर्ट।